Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त और आप देख रहे हैं live life with sajawat। तो आज मैं मॉर्निंग से व्लॉग शुरू कर रही हूं और सुबह के सात बज रहे हैं। मैं बना रही हूं चाय। तो ये देख लीजिए, मैंने अदरक को अच्छे से कूट दिया है और इसमें मेरी चाय में उबाल आ गया था। उसके बाद मैं अदरक डाल रही हूँ और ये मेरी चाय बनकर तैयार है। आप भी आ जाइए, चाय पी लीजिए गर्मा गर्म। तो ये चली मैं अपने रूम में और मैं ब्रेकफास्ट में बनाने वाली हूँ कुट्टू के आटे की पकौड़ियाँ। तो जैसे कि आप देख रहे हो, आलू बहुत गंदे होते हैं इस टाइम में, आलू में काफ़ी सारी मिट्टी लगी होती है। तो मैंने गर्म पानी में ये आलू कम से कम आधे घंटे डालकर पहले रख दिए थे ताकि जो इसकी मिट्टी है वो सॉफ्ट हो जाए, और हो गई थी। तो मैंने इसे अच्छे से मल मल के धो लिया और मैं दोबारा से फिर से इसे मल मल के धोऊंगी ताकि जो मेरी पकौड़ियाँ हैं वो किस किसी ना रहें। और मेरी सासू माँ बनाएंगी चटनी, तो मैंने यहाँ पर टमाटर को डाल दिए हैं रोस्ट होने के लिए। और इसके बाद मैं अपने आलूओं को छील लूँगी। छीलने के बाद मैं इन्हें अपने मन चाहे साइज़ में कट कर लेंगे। फ़िलहाल कुछ लोग हैं वो गोल गोल साइज़ में आलूओं को काटते हैं, बट मुझे थोड़े से इस तरह के लंबे लंबे कटे हुए अच्छे लगते हैं, तो मैं इसी तरह के काटूंगी। और काटने के बाद इसमें हम मिलाएंगे कुट्टू का आटा। इसकी क्वांटिटी मैं नहीं बता सकती हूँ क्योंकि ये देखना पड़ेगा, इसीलिए I think एक डेढ़ कप तो ये कुट्टू का आटा है। इसमें मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दिया है और इसमें मैं कुछ ग्रीन चिली ऐड कर दूँगी। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी सादा नमक। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप अपने अनुसार इसमें कोई भी मसाले ऐड कर सकते हैं, बट मैं नहीं करूँगी क्योंकि मैं बहुत सिंपल सा इसको बना रही हूँ, क्योंकि मेरी सासू माँ तीखी वाली चटनी बनाने वाली हैं इसके साथ और मैं बनाने वाली हूँ चटनी वाली दही। तो मुझे इसे स्पाइसी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, सिंपल सा ही मैं इसको रखने वाली हूँ। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से मिक्स करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर, एक साथ पानी नहीं डालना है, नहीं तो कुछ और ही बनकर तैयार हो जाएगा फिर आपका। और ये मेरी कढ़ाई में ऑयल गर्म हो गया है। मेरी कढ़ाई पे मत जाना क्योंकि कढ़ाई ये पता नहीं क्यों ये बचपन से ही इतनी काली है <laughs> इसीलिए। और मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। ये सिर्फ कढ़ाई हमने फ्राई करने के लिए ही रखी है, इसमें हम पूड़ियाँ, भटूरे, पकौड़े तलते हैं, इसलिए शायद ये काली हो गई हो। तो ये क्लीन नहीं होती है, ऐसी ही रहती है बेचारी, पता नहीं क्यों। तो ये मेरी बनकर तैयार हैं पकौड़ियाँ और चटनी वाली दही। आप भी आइए, गर्मा गर्म मेरे साथ खा लीजिए। और उसके बाद मैंने अपने बर्तनों का धोने वाला काम शुरू कर दिया। मैंने कहा चलो फटाफट से ये बर्तनों को भी वॉश कर दिया जाए। उसके बाद हम जाएंगे थोड़ा सा धूप में। नहीं, पहले मैं शाल लूँगी, शाल लेने के बाद मैं जाऊँगी थोड़ी सी धूप में। तो सारे बर्तन मैंने वॉश कर लिए हैं। वॉश करने के बाद मैं इन्हें अपनी जगह पर सेट कर रही हूँ।
तो उसके बाद मैं फ्रिज में से दूध लेकर आ गई हूँ और दूध में से मलाई को हम अलग कर रहे हैं, यानी कि छान रहे हैं। मेरे घर में किसी को भी मलाई खाना पसंद नहीं है तो हम बनाएंगे मलाई से मक्खन। फ़िलहाल मैं आज नहीं बनाने वाली हूँ। कम से कम पाँच से छः दिन की मलाई को हम स्टोर कर लेते हैं, दूध की मलाई और दही की मलाई को। उसके बाद हम इसमें मक्खन बनाते हैं। तो बस मैं <laughs> दूध को अलग कर लेती हूँ, मलाई को अलग कर लेती हूँ। हमारी बिटिया रानी को दूध चाहिए था तो मैं दूध को गर्म करने के लिए रख रही हूँ और एक मिनट का मैं सेट करूँगी टाइम, क्योंकि दूध ठंडा है, फ्रिज का है तो थोड़ा सा टेम्परेचर ठीक हो जाए उसका, इसीलिए। तो दूध मेरा गर्म हो चुका है, इसे बाहर निकाल लेते हैं, उनको दे देते हैं। उसके बाद हम करेंगे अपनी किचन की सफाई। यहाँ जितना भी सामान फैला हुआ था स्लैब पर मैं ऑलरेडी सेट कर चुकी हूँ और अब मैं क्लीन कर रही हूँ कपड़े से। मेरे किचन में कम से कम तीन से चार कपड़े रहते हैं जिससे मैं क्लीनिंग करती हूँ। जो टाइल्स का है वो अलग रहता है, स्लैब का अलग रहता है और जो गैस का है वो अलग रहता है।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
सो, लगभग मेरे किचन की क्लीनिंग होने वाली है और उसके बाद मैं लेने जाऊंगी शार। तो मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। और इसका मुझे दो तीन महीने से इंतज़ार था जो आप देख रहे हो। यह है मेरी इलेक्ट्रिक केटल। और मैं पतिदेव से बोल रही थी कि भैया सर्दियाँ निकलने वाली हैं और ये कब लेकर आओगे, क्योंकि मुझे गर्म पानी की ज़्यादा ज़रूरत थी किचन में ख़ास तौर से। तो फाइनली मेरी केटल आ गई है और देख लीजिए कुछ इस तरह की है। अगर मैं इसकी बात करूँ खूबसूरती की तो यस, ये बहुत ही खूबसूरत है। 1.7 लीटर की इसकी कैपेसिटी है और ब्रांड ठीक ही ठाक है।
इसमें मुझे एक कमी नज़र आई है और मुझे नहीं पता कि ऐसा ही होता है क्योंकि मैं first time electric kettle use कर रही हूँ, इसका वायर बहुत छोटा है। तो मैं फिर इसे हर जगह लेके घूमी हूँ अपने घर में कि कहीं ये सेट हो जाए। तो उसके बाद मुझे ये ही जगह मिली अवन के पास, क्योंकि इसका वायर बहुत छोटा है तो कहीं सेट हो ही नहीं रहा था। ये ऑन ऑफ़ करने का स्विच है इसका और यहाँ से ये ढक्कन खुल जाता है इस तरह से। और हाँ, पानी बहुत जल्दी गर्म करता है ये, तो अच्छा लगा मुझे। इस केटल को मंगवाने का मेरा मकसद ये था कि सर्दियों में ठंडे पानी में हाथ देने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है, आप रो रो के हाथ देते हो। तो बस सब्जियाँ धोना या फिर चिकनाई के जो बर्तन होते हैं उसमें गर्म पानी ऐड कर दो तो काफ़ी अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो बस इसमें मुझे गर्म पानी ही करना है और बहुत जल्दी से गर्म पानी हो जाता है, तो मैं इसके साथ खुश हूँ। मेरी सासू माँ को बनाना है मूली गाजर का अचार, उसी के लिए मैं यहाँ पर मूली गाजर को छील रही हूँ, उसी के साथ मैं काट भी दूँगी। और वो जब भी सीज़न आता है ना, जिस चीज़ का आता है उसका वो अचार बना लेती हैं। तो अभी आपको भर भर के मूली गाजर मिल जाएंगे, तो बस वो उन्हीं का अचार बनाने वाली हैं। तो मूली गाजर मैंने छील लिए हैं और अब मैं इनको शेप दे रही हूँ। तो मैं लंबे साइज़ में ही काट रही हूँ और मुझे यही साइज़ बहुत अच्छा लगता है और यही साइज़ मैंने देखा है ज़्यादातर जो मैंने मार्केट के अचार देखे हैं उसमें। तो यहाँ मैं लंबा साइज़ का काट रही हूँ। और काफ़ी लंबे समय से मैंने अपने पैरों की देखभाल नहीं करी है, तो आज मुझे एक अच्छा खासा मौका मिल गया है, टाइम मिल गया है। मैंने सोचा क्यों ना अपने पैरों की डेड स्किन को रिमूव कर ली जाए, काफ़ी ज़्यादा हो गई थी इसीलिए। तो बस मैं पेडिक्योर टूल से इसकी डेड स्किन को रिमूव कर रही हूँ। ये इलेक्ट्रिक है, यानी कि इसे चार्ज करना पड़ता है, उसके बाद आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छे से वर्क करती है और मैं लगभग इसे एक साल से यूज़ कर रही हूँ, अभी तक इसका कुछ भी ख़राब नहीं हुआ है। और इसके साथ दो तीन अटैचमेंट और मिलते हैं। अगर आपकी हार्ड स्किन है तो आप दूसरा अटैचमेंट यूज़ कर सकते हैं, अगर आपकी सॉफ्ट स्किन है तो आप इस तरह के अटैचमेंट यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने फ़िलहाल एक साल से मैं एक ही अटैचमेंट यूज़ कर रही हूँ, मुझे और अटैचमेंट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं हुई है। अगर ये बहुत अच्छी तरह से घिस जाएगा, जब ये वर्क नहीं करेगा, तब मैं दूसरा अटैचमेंट अटैच करूँगी। शाम के पाँच बज चुके हैं, बच्चों को भूख लग चुकी है, बच्चों का स्नैक्स टाइम चल रहा है। सो गाइज़, अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। तो मिलती हूँ गाइज़ एक और नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.